नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक बेहद ज़रूरी कंपैरिजन। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे iPhone XR और iPhone SE 2 के बारे में कि कौन सा फोन उनके लिए सबसे ज़्यादा बेहतर होगा। अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है आपका iPhone SE 2 और XR की अगर बात करें तो लगभग डेढ़ साल ये पुराना मॉडल आपका होता है। तो जाने के लिए इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखते रहेगा। एक वर्बली जो है यहाँ पर इसका कंपेरिजन कराते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि लॉकडाउन की वजह से कोई भी प्रोडक्ट नहीं आ पा रहा है, तो ऐसे में बहुत मुश्किल हो जाता है यहाँ पर मैं आपको डिटेल में दे पाऊँ, लेकिन यहाँ पर भी आपको पूरी डिटेल मिलने वाली है। बहुत हद तक मैं समझाने की कोशिश करूंगा और एकदम ट्रू आपके सामने फैक्ट लाने की कोशिश करूंगा। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद आएगी। तो फटाफट वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। वहीं दोस्तों अगर आप इसका जो है पूरी तरीके से रिव्यू देखना चाहते हैं iPhone SE 2 का, तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों जल्दी से शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इसके कलर की, तो दोस्तों दोनों में ही आपको एक अच्छा खासा वेरिएशन देखने को मिल जाएगा। जो कि XR जो आता है वो काफ़ी सारे कलर्स के साथ आता है। अगर हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखें तो लगभग छह कलर के ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। वहीं SE 2 की अगर बात करें तो ये सिर्फ तीन कलर में आता है, एक आपका रेड हो जाता है, एक व्हाइट हो जाता है और एक ब्लैक हो जाता है। और अगर हम बात करें यहाँ पर रेड कलर तो बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं, व्हाइट भी पसंद करते हैं, लेकिन ब्लैक कलर लोग कम प्रेफर करते हैं। उसका सीधा सीधा अगर मुझसे कोई मतलब पूछेगा तो इसका यही होता है कि यहाँ पर आपका एप्पल का लोगो क्लियरली नहीं दिखता है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करते हैं जाकर यहाँ पर इनके शेप एंड साइज के बारे में, यानी कि फिजिकल लुक के बारे में, तो XR आपने जो है एकदम ट्रेडिशनल लुक के साथ आता है, आप सभी लोग जानते हैं। लेकिन SE 2 में आपको जो है आईफोन 8 का जो है लुक देखने को मिल जाएगा, यानी कि जो आपकी एक तरीके से अगर हम कह सकते हैं ट्रूली बात करें तो आईफोन 8 में आपको जो सारी चीज़ें देखने को मिलती है फिजिकल ओवरव्यू में, वो सारी की सारी आपको जो है आईफोन जो है SE 2 में देखने को मिल जाएंगी। क्योंकि अगर हम SE 1 की बात करते हैं तो जहाँ जो आपकी जो फिजिकल ओवरव्यू जो उसका रहता था वो आपका जो है आईफोन 5s का रहता था। तो यहाँ पर SE 2 में भी आपको एक तरीके से पुराने ही फोन की झलक दिखाई देगी। जो एक मेरे दिमाग में पॉइंट आता है वो ये रहता है, जो चूंकि जो XR आता है वो आपका जो है एकदम फुल व्यू डिस्प्ले पर आता है, ऊपर की तरफ आपको नॉच देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो आपका SE 2 आता है उसमें आपको जो है ऊपर नीचे दोनों ही तरफ बेजल्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि थोड़ा सा सिचुएशन को थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा पुराना टाइप का आपको फील आएगा, लेकिन ओवरऑल आपको देखेंगे तो उसको आपको जो है अच्छा ही लगेगा। वहीं दोस्तों अगर आप होम बटन की बात करते हैं तो XR में ऐसा कोई भी सीन नहीं होता, लेकिन यहाँ पर आपका जो SE 2 में आपको एक होम बटन दे रखी है, हालांकि वो प्रेस नहीं होगी, लेकिन यहाँ पर जो है आपको टच सेंसिटिव बटन देखने को मिल जाएगी। तो ये एक बेसिक सा इसका अंतर रहता है। स्क्रीन की अगर बात करते हैं, जब बात चली ही है तो स्क्रीन के बारे में भी डिटेल से बात करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम सबसे पहले अगर स्क्रीन की बात करते हैं, जो साइज आपको देखने को मिलता है उसमें आपको एक बड़ा अंतर देखने को मिल जाएगा। क्योंकि यहाँ पर जो साइज आपका रहता है ना डिस्प्ले का, वो लग, रहता है XR में 6.1 इंचेस का और iPhone SE 2 में आपका 4.7 इंचेस का, यानी कि एक बड़ा अंतर है यहाँ पर आपका साइज में, जो कि बहुत ज़्यादा मायने रखेगा। अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं तो आपको XR काफ़ी ज़्यादा सुविधाजनक लगेगा।
लेकिन SE2 में थोड़ी सी स्क्रीन छोटी मिल जाती है। हो सकता है जब आप गेमिंग करेंगे तो पूरा जो है आपके अंगूठों से ही आपका जो है स्क्रीन पूरी तरीके से ढक जाए। तो ये एक छोटा सा अंतर आपको देखने को मिल जाएगा। वहीं दोस्तों यहाँ पर अगर हम क्वालिटी की बात करते हैं तो यहाँ पर भी एक छोटा सा अंतर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको लिक्विड रेटिना एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है XR में, जबकि SE2 में आपको रेटिना एचडी डिस्प्ले देखने को मिलती है। एक छोटा सा अंतर है, बट ये इसकी क्वालिटी पर इफेक्ट करेगा। लेकिन अगर ओवरऑल कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो लगभग सेम ही होती है। साइज को अगर हम हटा दें और इनकी क्वालिटी को हटा दें तो लगभग लगभग सेम ही रहता है। लेकिन यहाँ पर हम सबसे आखिरी में जब प्राइस के साथ इसको कंपेयर करेंगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएंगी। अब अगर हम बात करते हैं इसके बैक पर जाकर अगर कि इसका बैक पैनल कैसा होने वाला है, तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम कैमरा कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो दोनों में ही बैक पे आपको 12 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाएगा, जिसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। लेकिन इनका सेटअप कैसा रहता है दोस्तों, iPhone XR में आपको ऊपर की तरफ कैमरा रहता है और नीचे की तरफ छोटा सा एलईडी फ्लैश दे रखा होता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं SE2 में तो यहाँ पर आपका कैमरा आएगा, उसके बगल में आपका एलईडी फ्लैश दे रखा होगा। तो ये एक छोटा सा अंतर आपको इसके कैमरा सेटअप में देखने को मिल जाता है, जो कि इसे थोड़ा सा अलग बनाता है। और एक अंतर और जो कि थोड़ा सा यहाँ पर मायने रखेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि एप्पल का लोगो XR में ऊपर की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि कैमरा से थोड़ा सा नीचे और मिड से थोड़ा सा ऊपर। लेकिन अगर हम बात करें SE2 की तो ये आपका एकदम सेंटर पे देखने को मिलेगा, जैसा कि आपने आईफोन 11 और जो ये मॉडल आए थे 11 वाले उनमें देखने को मिला है। तो ये चीज़ थोड़ा सा नयापन लाती है इसके बैक पैनल पर, जैसे कि आईफोन 8 और 6s और साथ ही साथ SE2 में अंतर किया जा सकता है। तो ये एक अच्छा है कि बैक को देखकर आप आसानी से बता सकते हैं कि iPhone SE 2 कौन सा है। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि और क्या-क्या अंतर आ जाता है, तो दोस्तों एक चीज़ जो कि मुझे यहाँ पर थोड़ी सी हजम नहीं होती है वो रहता है यहाँ पर जो है इनका टच आईडी और फेस आईडी। दोस्तों XR में आपको मिल जाती है फेस आईडी, जिससे कि आप जो है फेस अनलॉक कर सकते हैं अपने फ़ोन को, लेकिन SE2 में आपको जो है मिलती है टच आईडी। दोस्तों आज के ज़माने में टच आईडी मिलना तो आप समझ सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है मतलब आप समझ थोड़ा सा पुराना टाइप का फील आने वाला है। लेकिन जो लोग लगातार टच आईडी का इस्तेमाल करते हैं, हालांकि सिक्योर होती है, ज़्यादा होती है, मुझे ऐसा लगता है ठीक है काम चल जाएगा। लेकिन जैसा कि एप्पल कहता है कि आईफोन 11 या फिर XR इनकी जो टच फेस आईडी है वो काफ़ी ज़्यादा सिक्योर है, टच आईडी से भी ज़्यादा सिक्योर है। तो अगर वो इस टेक्नोलॉजी को यहाँ पर डालते तो शायद मुझे ज़्यादा यहाँ पर ये चीज़ पसंद आती। वहीं दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इनके जो है सेल्फी कैमरास की, तो दोस्तों दोनों में ही आपको 7 मेगापिक्सल के कैमरास मिल जाएंगे। तो अंतर क्या है ये भी अभी हम लोग आगे जाकर देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इनकी परफॉर्मेंस कहाँ पर स्टैंड करने वाली है। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें XR की, तो यहाँ पर आपको A12 Bionic chip दे रखी है, जो कि उस समय का लेटेस्ट प्रोसेसर था। लेकिन अभी SE2 की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको A13 Bionic दे रखी होती है, जो कि फिलहाल आज का लेट, लेटेस्ट प्रोसेसर है। तो ये चीज़ थोड़ी सी कहीं ना कहीं आपको जो है मज़ेदार लगेगी कि यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको हो सकता है SE2 की थोड़ी सी बेहतरीन देखने को मिल जाए। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि XR थोड़ा सा नीचे चला जाएगा, क्योंकि उसकी रैम ज़्यादा अच्छी है, प्रोसेसर का तो मतलब उतना ही रोल होता है, ज़्यादा नहीं होता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो प्रोसेसर जो पावर देखी जाए इसकी, तो आपकी iPhone SE 2 की थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर रहेगी। वही दोस्तों अगर हम रैम की बात करते हैं तो यहाँ पर इस चीज़ को क्लियर नहीं किया जा सकता है क्योंकि कंपनी ने कुछ भी डिस्क्लोज नहीं किया है। लेकिन SE 2 की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको तीन जीबी की रैम मिल जाती है देखने को। तो मुझे ऐसा लगता है कि रैम का इतना ज़्यादा खेल नहीं होता है, इसीलिए कभी एप्पल इस, इस पर इतना ध्यान नहीं देता है, क्योंकि परफॉर्मेंस आपको दोनों ही मॉडल्स में स्मूथ देखने को मिलने वाली है। बैटरी की भी बात करेंगे अभी इस टाइम आगे जाकर, लेकिन सबसे पहले अब हम लोग चलते हैं इनके कैमरा को थोड़ा सा डिटेल से और देखते हैं। आ, कैमरा के बारे में अगर हम बात करेंगे दोस्तों आ, दोस्तों तो यहाँ पर कैमरा आपको जो देखने को मिलने वाला है, सबसे पहले हम बात करते हैं इनके जो है मेन कैमरा यानी कि बैक कैमरा की। दोस्तों दोनों में ही आपको 12 मेगापिक्सल के कैमरा मिलने वाले हैं और कॉन्फ़िगरेशंस 99.9999 या, या फिर ये कह सकते हो 100% सेम है। दोनों में ही आपको 12 मेगापिक्सल का कैमरा है, एफ वन पॉइंट एट का एपर्चर दे रखा है, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन है, डिजिटल जूम दे रखा है आपको 5 मल्टीप्लाई का, और साथ ही साथ आपको यहाँ पर दोनों में ही पोर्ट्रेट मोड देखने को मिल जाएगा। और, और दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा एच डी आर फोटोज के ऑप्शन। तो दोस्तों मुझे ये काफी ज्यादा बेहतरीन लगा है ये इसका पैटर्न कि कैमरा यहाँ पर आपको एकदम ट्रूली XR वाला ही दे रखा गया है। अब अगर हम बात करते हैं इनके सेल्फी कैमरा के बारे में, लेकिन उससे पहले यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग को भी देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आ जाता है फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं आप दोनों ही फोन में सिक्सटी एफ पी एस और थर्टी एफ पी एस दोनों पर ही। और वही दोस्तों आप टेन एटी पिक्सल पर भी रिकॉर्ड कर सकते हैं सिक्सटी एफ पी एस और थर्टी एफ पी एस दोनों पर ही। तो यहाँ पर लगभग दोनों सेम स्टैंड करते हैं। वही दोनों में ही आपको जो है ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन दे रखा होता है, साथ ही साथ थ्री एक्स जूम दे रखा होता है, और साथ में दोस्तों यहाँ पर दोनों में ही स्लो मोशन देखने को मिल जाता है 120 और 240 के फ्रेम रेट पर। तो मुझे तो लगा है कि कैमरा में आपको कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलने वाला है। अगर आप XR की बात करेंगे या फिर बात करेंगे यहाँ पर आप जो है SE2 की, तो कैमरा कॉन्फ़िगरेशन लगभग लगभग सेम रहती हैं। अब दोस्तों अगर हम चलते हैं फ्रंट कैमरा की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको एक बारीक अंतर देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं क्या क्या रहता है। सेवन मेगापिक्सल का कैमराज रहता है, यहाँ पर आप सेवन मेगापिक्सल की फोटोज क्लिक कर सकते हैं। एफ टू पॉइंट टू का एपर्चर दे रखा है, रेटिना फ्लैश दे रखा है, स्मार्ट एच डी आर फोटोज रहेंगी, पोर्ट्रेट मोड रहेगा जो कि बहुत लोगों का जो है एकदम पसंदीदा मोड है। तो ये सारी चीजें आपको दे रखी है। बहुत सारे आप फिल्टर्स वगैरह को भी अप्लाई कर पाएंगे जो कि एप्पल आपको जो है इनके ऑफिशियल ऐप में देता है। साथ ही साथ जो अंतर आना शुरू होता है वो अब यहाँ से आना शुरू होगा। यहाँ पर आपको dynamic range video at thirty F P S दे रखा होता है iPhone XR में, जो कि आपका SE2 में गायब रहेगा। सिनेमेटिक वीडियो स्टेबलाइजेशन 1080 पिक्सल और सेवन ट्वेंटी पिक्सल पर आपको दे रखा होता है iPhone XR में, जो कि आपका iPhone SE 2 में गायब रहेगा। वही दोस्तों यहाँ पर आपका जो है फोर के रिकॉर्डिंग दोनों से ही गायब रहेगी। साथ ही साथ आप जो है यहाँ पर 1080 पिक्सल की वीडियोस रिकॉर्ड कर पाएंगे। थर्टी एफ पी एस में तो आप दोनों से ही कर पाएंगे, लेकिन यहाँ पर आपका सिक्सटी एफ पी एस वाला ऑप्शन सिर्फ XR में दे रखा है। यानी कि अगर आप जो है सिक्सटी एफ पी एस रिकॉर्ड करना चाहते हैं SE2 से तो उसके लिए तो भाई आपको ना है। तो ये एक बेसिक अंतर यहाँ पर थोड़ा सा रहता है। एनिमोजिस और मेमोजिस का दे रखा है जो कि आपको XR में दे रखे हैं और SE2 में नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में हो सकता है आपको अपडेट्स वगैरह में देखने को मिल जाए। तो ये एक बेसिक सा अंतर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं बैटरी की, जो कि काफी ज्यादा यहाँ पर मजेदार होने वाला है। तो बैटरी के बारे में तो डिटेल से बात करना एकदम बनता ही है। तो दोस्तों बैटरी का पोर्शन मेरे सामने एकदम खुला हुआ है। बैटरी को लेकर काफी ज्यादा आजकल कंट्रोवर्सी है, क्योंकि एप्पल हमेशा से डिस्क्लोज नहीं करता आया है किसी भी फोन के की बैटरी को। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें यहाँ पर XR की बैटरी को तो ऐसा बोला जाता है कि जो आईफोन 8 प्लस आया था उससे लगभग डेढ़ घंटा ज़्यादा चलती थी। लेकिन अगर हम SE 2 की बात करें तो यहाँ पर बोला गया है कि लगभग लगभग ये आईफोन 8 के बराबर ही चलेगी। लेकिन जानकारों के मुताबिक यहाँ पर बैटरी में एक बड़ा अंतर भी है। और साथ ही साथ अगर हम SE 2 की बात करें तो यहाँ पर लगभग लगभग आपको 1960 एमएच की कुछ मिलने वाली है बैटरी। तो आप ओवरऑल अगर हम इसे कंपैरेटिवली देखें ना तो 2000 आप एमएच मान सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बैटरी काफ़ी ज़्यादा कम रहती है। दोनों में ही आपको 18 वाट की चार्जिंग के ऑप्शन दे रखे होते हैं, ये एक अच्छी बात रहती है। दोनों ही वायरलेस भी आपके चार्ज होंगे, ये एक और भी अच्छी बात रहती है। तो बैटरी को लेकर हो सकता है थोड़ा सा आपको यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन अगर हम बात करें अगर एप्पल की ऑफिशियल वेबसाइट के हिसाब से तो यहाँ पर आपको जो वीडियो प्लेबैक दे रखा होता है XR में वो लगभग 16 घंटों का होता है और SE 2 में ये चीज़ आपकी 13 घंटों की होती है। वही ऑडियो प्लेबैक की बात करें तो XR में आपका पैंसठ आवर का होता है, साथ ही साथ यहाँ पर SE 2 में 40 घंटों का होता है। तो ये एक छोटा सा पॉइंट है यहाँ पर, तो आप बैटरी का अंतर समझ पा रहे होंगे कि काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो ये एक चीज़ अच्छी रहती है। दोनों में ही आपके हेडफोन जैक गायब होंगे, यहाँ पर आपको लाइटनिंग जैक से काम चलाना पड़ेगा। जो इनके अंदर ईयरफोन्स मिलते हैं वो भी आपके लाइटनिंग जैक वाले ही मिलते हैं। तो कुछ मामलों में तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप उन ईयरफोन्स को किसी और मॉडल्स के साथ ट्राई करेंगे लाइक किसी एंड्रॉइड फ़ोन के साथ, तो वो आपकी किसी काम के नहीं रहेंगे। तो ये एक छोटा सा पॉइंट रहता है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर इनके भैया वाटर प्रूफ होने की। दोनों ही फोन आपकी जो है IP67 की जो है रेटिंग के साथ आते हैं, यानी कि आप एक मीटर की गहराई में आप अगर इस फोन को जो है 30 मिनट तक रखते हैं पानी के अंदर तो ये फ़ोन आपके एकदम सिक्योर रहेंगे। लेकिन अगर हम कंपैरिजन कराते हैं आईफोन 11 से तो ये चीज़ थोड़ी सी आपके जो है ऊपर नीचे होती हुई दिखेगी, क्योंकि यहाँ पर आईफोन 11 में आपको IP68 की रेटिंग दे रखी होती है, यानी कि ये जो है आपका लगभग दो मीटर कर देता है, यानी कि दो मीटर पानी में आप इसे डाल दो तो आपका फ़ोन एकदम सिक्योर रहेगा। तो ये एक छोटा सा अंतर दे रखा होता है। तो एक मैंने सोचा कि क्यों ना इसका एक कंपैरिजन बनाया जाए। तो उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। और दोस्तों जैसा ही लॉकडाउन खुलता है फ़ोन मेरे पास दोबारा वापस आते हैं तो मैं लगातार जो है इनका कंपैरिजन लाने की कोशिश करूंगा। तो फटाफट इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्यूचर में मिलने वाली ऐसी ही वीडियोस के लिए। अगर आप इसका ट्रू कंपैरिजन पढ़ना चाहते हैं या फिर इसका रिव्यू पढ़ना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे, तो वहां से जाकर आप इसे देख सकते हैं हमारी ही वेबसाइट पर। तो उम्मीद है आपको ये कंटेंट काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा होगा। तो फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए हमें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।